नमस्कार, मैं हूं Praveen gautam. दोस्तों, सरकार से सवाल करने वाले पत्रकारों को बदनाम करने के लिए बहुत सारे टीवी एंकर और पत्रकार कई बार इस तरह का दावा करते हैं कि ये सवाल करने वाले पत्रकार इस बात से नाराज हैं क्योंकि PM modi ने इन्हें मिठाई भेजना बंद कर दिया। PM modi विदेशी दौरों पर इनको दारू नहीं पिलाते। PM modi के आने के बाद इनका मलाई खाना बंद हो गया है। लेकिन दोस्तों, क्या वाकई ऐसा है? योगी सरकार एक ऐसी social media policy लेकर आई है, इसे आखिरकार किस श्रेणी में रखा जाएगा? पहले आपको बताते हैं कि इस social media policy में ऐसा क्या है जिसके बाद सवाल पूछना मुश्किल हो जाएगा और जो लोग सरकार की तारीफ करेंगे, सरकार का पीआर करेंगे, उनकी बल्ले बल्ले होने वाली है। लाखों रुपए का पैकेज है। क्या पॉलिसी लेकर आई है योगी सरकार, जिसके बाद सोशल मीडिया पर डिबेट शुरू हो गई है कि क्या राज्य सरकारों को इस तरह की पॉलिसी लानी चाहिए। योगी सरकार की इस प्रेस विज्ञप्ति को आप देखिए, प्रेस नोट ये social media policy के बारे में है। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा प्रदेश में विकास की विभिन्न विकास परक, जन कल्याणकारी, लाभकारी योजनाओं, उपलब्धियों की जानकारी एवं उससे होने वाले लाभ को प्रदेश की जनता तक डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म्स एवं इसी प्रकार के अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के माध्यम से पहुंचाए जाने हेतु उत्तर प्रदेश डिजिटल मीडिया नीति 2024 तैयार की गई है। डिजिटल माध्यम जैसे कि ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम एवं यूट्यूब पर भी प्रदेश सरकार की योजनाओं, उपलब्धियों पर आधारित content, video, tweet, post, reels को प्रदर्शित किए जाने के लिए इनसे संबंधित एजेंसी, फर्म को सूचीबद्ध कर विज्ञापन निर्गत किए जाने हेतु प्रोत्साहन दिया जाएगा। इस नीति के जारी होने से प्रदेश के निवासी जो देश व विदेश के विभिन्न भागों में निवास कर रहे हैं, उनको बहुतायत संख्या में रोजगार प्राप्त होने की प्रबलता सुनिश्चित हो सकेगी। और इसमें क्या दिया गया है? सूचीबद्धता के लिए एक्स यानी पूर्व में ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम एवं यूट्यूब में से प्रत्येक को सब्सक्राइबर्स, फॉलोअर्स के आधार पर चार श्रेणियों में बांटा गया है। आगे बताया गया है कि चार श्रेणियों में कितना पैसा दिया जाएगा। ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम के अकाउंट होल्डर, संचालक, इन्फ्लुएंसर्स को भुगतान के लिए श्रेणीवार अधिकतम भुगतान की सीमा क्रमशः पांच लाख रुपए, चार लाख रुपए, तीन लाख रुपए एवं दो लाख रुपए प्रति माह निर्धारित की गई है। यानी ट्विटर, इंस्टाग्राम आदि पर लिखने वालों को भी इतना मोटा पैसा दिया जाएगा, वो भी हर महीने। इसके आगे क्या जानकारी दी गई? यूट्यूब पर कितना पैसा दिया जाएगा? यूट्यूब पर वीडियो, शॉर्ट्स, पॉडकास्ट भुगतान के लिए श्रेणीवार अधिकतम भुगतान की सीमा क्रमशः आठ लाख रुपए प्रति महीना, सात लाख रुपए प्रति महीना, छह लाख रुपए और चार लाख रुपए प्रति माह निर्धारित की गई है। सब्सक्राइबर्स के आधार पर ये चार श्रेणियां बनाई गई हैं। यूट्यूब वालों की अधिकतम राशि है आठ लाख रुपए, ट्विटर, इंस्टाग्राम, फेसबुक वगैरह पर लिखने वालों की अधिकतम राशि है पांच लाख रुपए। अब लिखने वालों की भी बल्ले बल्ले हो गई है, यानी जो योगी सरकार का, यूपी सरकार का, बीजेपी का समर्थन करेंगे उनकी बल्ले बल्ले होने जा रही है। योगी सरकार की इस पॉलिसी के बाद बहुत सारे यूट्यूबर्स जो आएंगे वो सरकार का ही समर्थन करना पसंद करेंगे।
पहली बात तो ये कि देखिए, प्रति माह इतना मोटा पैसा दिया जाएगा, उसके बाद जो सवाल करेंगे उन पर मुसीबत भी आ सकती है। क्या कहा गया है, क्या चेतावनी दी गई है इस पॉलिसी में? फेसबुक, एक्स, ट्विटर, इंस्टाग्राम एवं यूट्यूब पर आपत्तिजनक कंटेंट अपलोड किए जाने की स्थिति में संबंधित एजेंसी फर्म के विरुद्ध नियमानुसार विधिक कार्रवाई की व्यवस्था की गई है। किसी भी स्थिति में कंटेंट अभद्र, अश्लील एवं राष्ट्र विरोधी नहीं होना चाहिए, यानी राष्ट्र विरोधी कंटेंट बनाने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई हो सकती है। हालांकि ऐसे कानून तो पहले भी हैं कि अगर कोई राष्ट्र विरोधी बनाएगा तो उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई के पहले भी प्रावधान है। राष्ट्र विरोधी किसी भी काम पर कानूनी कार्रवाई का प्रावधान है। लेकिन ये जो लाइन लिखी गई है कि आपत्तिजनक कंटेंट अपलोड किए जाने की स्थिति में कानूनी कार्रवाई की व्यवस्था की गई है, तो आपत्तिजनक की आखिरकार परिभाषा क्या है, इसे लेकर बहुत सारे लोग सवाल खड़े कर रहे हैं। संशय खड़ा किया जा रहा है कि आखिरकार क्या कार्रवाई हो सकती है, किस तरह के कंटेंट पर कार्रवाई हो सकती है, ये अपने आप में एक बड़ा सवाल है। तो सवाल करने वालों को इस पॉलिसी के बाद थोड़ा डर लगेगा और वाहवाही करने वालों की तो बल्ले बल्ले होने जा रही है। दोस्तों, सवाल ये उठता है कि जनता के टैक्स के पैसे का क्या इतना इस्तेमाल होना चाहिए? क्या इस तरह अपने पक्ष के पत्रकारों पर पैसा किसी सरकार को लुटाना चाहिए? बीजेपी के नेता और जो एंकर कहते थे कि मोदी सरकार के आने के बाद कांग्रेस का समर्थन करने वाले पत्रकारों की मिठाई बंद हो गई, तो इतना पैसा जब हर महीने मिलेगा तो अपने पैसे से मिठाई भी आ जाएगी, दारू भी आ जाएगी और खूब ऐशो आराम हो जाएगा। लेकिन सवाल यही उठता है कि क्या सरकार को इस तरह खजाना खोलना चाहिए अपने पीआर के लिए? और सवाल यह भी उठता है कि अगर इस तरह की पॉलिसी दूसरे राज्यों में आई तो उसके बाद तो बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर भी हो सकते हैं, बहुत सारे ऐसे ट्विटर पर, फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर लिखने वाले हो सकते हैं जिन्हें बीजेपी वाले तमाम राज्यों से हर महीने पैसा मिलता रहे इतना इतना ही। योगी सरकार ने शुरुआत की है, हो सकता है आगे मोहन यादव भी ऐसी पॉलिसी लेकर आ जाएं, आगे दूसरे राज्यों में जहां पर बीजेपी की सरकारें हैं वो भी ऐसी पॉलिसी लेकर आ सकते हैं, जिस पॉलिसी के बाद सवाल करने वालों को थोड़ा डर लगेगा और वाहवाही करने वालों की बल्ले बल्ले हो जाएगी। आप योगी सरकार की ऐसी सोशल मीडिया पॉलिसी को लेकर क्या सोचते हैं? कमेंट बॉक्स पर अपनी राय जरूर दें।